वॉल पे एक्सटर्नल मिक्स करके हम लगाएंगे, जो एक्सटीरियर वॉल primer होता है इसे, जैसे कि इसको पेंट से पहले लगाया जाता है। हम इस video में primer से एक्सटर्नल मिक्स करके जो टिंट होता है इसको मिक्स करके एक अच्छा सा कलर बनाएंगे। जैसे कि ये Staner जो है इस तरह का कलर नहीं आता, तो हम इसको बकेट को ओपन करके सबसे पहला 200 सौ एम एल ऑरेंज लेंगे, क्योंकि 20 लीटर की बकेट में जो है 20 लीटर primer जो हमारे पास है, इसके साथ साथ में एक येलो 20 लीटर के लिए 200 सौ एम एल ले लेंगे और एक पानी में अच्छे से घोल लेंगे ताकि एक कलर बन जाए super colour. जैसे कि एक कंप्यूटर मिक्सिंग होता है, अगर ये कलर आपको पसंद आ जाता है तो आप एक primer से भी एक शानदार कलर बना सकते हैं वॉल पे लगाने के लिए। इसकी कम प्राइस में आपको एक शानदार कलर बन के आ जाएगा। तो दोनों 400 सौ एम एल मिलाने के बाद एक primer की बकेट में और इसको आधा आधा कर लेंगे और इस Staner को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमें कलर अलग अलग ना दिखे। तो इस primer से इस तरह का कलर कुछ आ जाएगा। वैसे ये कलर जो है कंप्यूटर मिक्सिंग का होता है, अगर आप चाहे तो ये ट्यूब मिक्सिंग करके आप इसको लगा सकते हैं। जैसे कि खुशबूदार पेंट होता है, इसके बारे में कुछ जानकारी दे दूंगा। Berger एक्सप्रेस painting के बारे में, जो इजी क्लीन फ्रेश है, खुशबूदार पेंट है। साथ ही साथ में एक निप्पॉन का जो है इजी वॉश, जो बहुत ही अच्छी खुशबूदार का है, जो हम इस वक्त घर पे लगा रहे हैं वॉल पे। ये जो पेंट नहीं है, ये एक primer है जो आप इस वक्त देख रहे हैं। ये एक primer से हम अच्छी तरह से कलर बनाए थे, मिक्सिंग किया था, जो आप Staner से अभी अभी आपने देखा। तो साथ ही साथ में हम अंदर जो कलर लगाए हैं ये भी खुशबूदार का पेंट है जो कि एशियन का है। और इसको किस तरह से हम लगा के एल शेप यू शेप बनाए हैं अब हम आगे आपको दिखाएंगे। तो मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, एक लाइक तो कर दें। तो देखिए घर पे हमने जो एल शेप बनाया था, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देख रहे होंगे, ये जो कलर होता है ये एल शेप के लिए इस तरह लगाया था। खुशबूदार जो एशियन का है ये अपो क्वालिटी का हमने लगाया था, जो कि अभी इस वक्त आप डार्क पिंक के साथ में एक येलो भी देख रहे होंगे, येलो कलर के साथ में मैच किया था। डार्क पर्पल जो हम इसके साथ कॉम्बिनेशन के साथ मिक्सिंग किया था। यहाँ पे किचन पे भी येलो कलर लगाया था। हर तरह घर में कलर ही कलर नज़र आ रहा है। वैसे ये सब घर के मालिक की पसंद से कलर चॉइस करके लगाए थे। वैसे हमें इतना डार्क कलर नहीं लगाना चाहिए। अगर आप इतना डार्क कलर लगाते हैं तो फ़िलहाल आपको एक साल तक बहुत ही अच्छा सा लुक नज़र आएगा, उसके बाद जाके शायद आपको बोरिंग लगेगा। तो अगर आप कलर कॉम्बिनेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो लेफ़्ट या राइट पे क्लिक करके वो video देख सकते हैं जो हमने पहले बनाया है।